स्कॉट्लेंड में एक किसान था नाम था उसका फ्लैमिंग एक दिन वो अपनी किसानी कर रहा तो पीछे से उसने आवाजे सुनी एक बच्चा दलदल में फसा हुआ था तो देखता है कि वो बच्चा कमर तक दलदल में धसा हुआ है और बनने के कगार पे था तो आलत यह और उसने उस बच्चे को बाहर निकाला लिए वो बच्चा लिया और उसी बच्चे को बच्चा चला घ़ा एक बहुत बड़ी किसान का जोपड़े के सामने एक बहुत मधे कार honor के घगए और उसमें से एक बहुत बड़े रॉडॉल्फ चर्चिल के आपने नाम सुना होगा बहुत बड़े उस जमाने के अमीर थे वह आके आए उन्होंने बोला कि फ्लेमिंग आपने मेरे बच्चे को बचाए आपने बच्चे को बच्चा और मैं कुछ इसके लिए कुछ करना चाहता हूं तो उन्होंने बोला के बौस यार ये तो मौनवता काम इंसानियत का मैं इसमें पैसे का लेन देन का कोई इं उन्हें कुछ तो COVID लिना पड़ेगा वो नहीं थूद अप आये इतनी बड़ी बड़ी बात है इतने में देखता है कि जो कह अंदर से पमिट्रो दौटते उए तो उसको उस बच्चे को उन्होंने पढ़ाया उस बच्चे को सेंट बेरीज मेडिकल कॉलेज जो लंडन का था बेस्ट और वह लड़का आगे जाके आप देखिए वह कौन बना मालूम है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग बना और 1928 28 सेप्टेमबर को उसने पेंसीलिन का फस्ट एंटिबाटिक का इन्वेंशन किया पहला एंटिबाटिक जो दुनिया आज जिद्दा है तो पहला एंटिबाटिक पेंसीलिन का अविश्कार करने वाला कहानी में ट्विस्ट अभी आता है वह जो लड़का था जिस वाला था कि यही पेंसिलिन से वो बच्चा ठीक हुआ और वो लड़का बाद में जाके UK का दो बार का प्राइम मिनिस्टर बना उनका नाम ता विंस्टन चर्चिल तो बलाई है ना जो पलट पलट के आती है यह अलेक्जेंडर फ्लैमी कैसा आदमी था कि 1945 में इनको मेडिसिन का नोबल दिया गया और इनको बोला कि पेंसिलिन को पेटेंट करना है तो आपको क्रोड डॉलर मिलेंगे इसने बोला नहीं फ्रियाप चौर्च उसी के कारण सेक कुर्च झी के छाठी यह ah